जय हिंद दोस्तों, Anil Sir ITI YouTube channel आपसे का बहुत बहुत साथ है दोस्तों। इरकॉन इंटरनेशनल लिमिटेड जो कि भारत सरकार के Ministry Of Railway के अंतर्गत आता है दोस्तों, जिसमें ITI pass out, diploma pass out या डिग्री पास आउट कैंडिडेट के लिए कॉन्ट्रैक्ट बेसिस रिक्रूटमेंट निकल के आया दोस्तों, जिसके बारे में बात करने वाले हैं। और आप Anil Sir ITI चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, इस तरह सारे लेटेस्ट अपडेट आपको मिलते रहे। अभी देखिए तो एसआई कांस्टेबल की भर्ती निकल के आई है, इधर देखिए तो ट्रेड्समैन, एलडीसी ड्राइवर की वैकेंसी निकल के आई है, एनएफआर की वैकेंसी है, लोको पायलट का है, इधर एसईसीआर बिलासपुर है, कई सारी वैकेंसी और अपडेट्स आए हुए हैं, तो चैनल पर विजिट करके चेकआउट कर लीजिए। फिलहाल अभी हम बात करने वाले हैं इरकॉन इंटरनेशनल लिमिटेड में जो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस जॉब आया है दोस्तों, उसका फॉर्म कौन और कैसे भरेंगे उसके बारे में देखने वाले हैं। आप Anil Sir ITI वेबसाइट पर जाइए, करियर ऑप्शन पे, यहाँ पर आपको सारी जानकारी देखने को मिल जाएगी और पीडीएफ भी आपको डाउनलोड कर लेना है वहाँ से। ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस जॉब है जिसका पे स्केल बहुत ही बेहतर मिलेगा आपको दोस्तों। पोस्ट देखिए तो कई सारे पोस्ट है, बारह पोस्ट है, बारह तरह के ऐसे पोस्ट है जिस पे निकल के आया वैकेंसी और कई सारी वैकेंसी यहाँ पर देख पाएगा। यहाँ पर रेफरेंस पिन सेटिंग इंजीनियर जिसमें छः सीटें अट्ठाईस हज़ार अट्ठाईस हज़ार से लेके अस्सी हज़ार तक आपको सैलरी मिलने वाला है दोस्तों, जिसमें Diploma के सिविल इंजीनियरिंग के कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। मैक्सिमम जो एज होना चाहिए पैंतीस साल होना चाहिए और तीन साल का एक्सपीरियंस चाहिए दोस्तों, वो भी सर्वेइंग में, और टोटल तीन साल का आपको एक्सपीरियंस चाहिए दोस्तों। वर्क लीडर की बात करें तो चार सीटें हैं, हैं दोस्तों यहाँ पे, बाईस हज़ार से तिरसठ हज़ार तक कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई, बाईस हज़ार से लेकर तिरसठ हज़ार तक सैलरी मिलेगा, जिसमें अलग अलग तरह के अलाउंसेज हैं, इसमें आप इसके लिए एलिजिबल होंगे दोस्तों। और देखिए इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए तो matric pass out plus ITI होना चाहिए, या अप्रेंटिसशिप है तो ठीक है, या मैट्रिक के बाद एनसीवीटी मतलब अप्रेंटिसशिप किए हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं। कोई एक होना चाहिए, या तो ITI या अप्रेंटिसशिप आपके पास होना चाहिए दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पे देखिए तीस साल का मैक्सिमम एज यहाँ पर रखा गया है और मिनिमम एक साल का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए दोस्तों, एक साल का एक्सपीरियंस जरूरी है यहाँ पे। यहाँ पे ITI वालों का minimum year of experience in surveying मतलब सर्वेयर की ट्रेड में आपकी एक साल का एक्सपीरियंस चाहिए दोस्तों। स्लैब ट्रैक इंजीनियर की बात करें तो छः पोस्ट है दोस्तों, जिसकी सैलरी अट्ठाईस हज़ार से अस्सी हज़ार तक है। Diploma के सिविल इंजीनियरिंग का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, पैंतीस साल तक एज है, यहाँ तीन साल का एक्सपीरियंस रखा गया दोस्तों कंस्ट्रक्शन मैनेजमेंट में, ठीक है। और यहाँ पे देखिए cam engineer for pay scale contract में छः पोस्ट है दोस्तों, जो full time civil engineering का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, जो कि मैक्सिमम एज जो है पैंतीस साल रखा गया, तीन साल का एक्सपीरियंस है क्वालिटी कंट्रोल वर्क में। और यहाँ पे देखिए कैम इंजीनियर क्यूसी में, में चार सीट है दोस्तों, जिसमें Diploma कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं सिविल इंजीनियरिंग के, पैंतीस साल एज रखा गया है, जिसमें तीन साल का आपका मिनिमम एक्सपीरियंस कर सकता है दोस्तों। देखिए टर्न आउट इंस्टॉलेशन इंजीनियरिंग और पे स्केल कॉन्ट्रैक्ट में देखिए तो चार साल की वैकेंसी, चार पोस्ट वैकेंसी है दोस्तों। टोटल जो फुल टाइम Diploma यहाँ पे सिविल इंजीनियरिंग का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। पैंतीस साल की उम्र तक फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तीन साल का आपको एक्सपीरियंस कह सकता है railway track turnout installation work में, तो ये कहाँ से आ पाएगा। तो देखिए आगे देखते हैं रेल वेल्डिंग टेक्नीशियन और P on pay scale contract में देखिए तो चार सीटें हैं, जिससे मैट्रिक पास आउट और ITI वाले फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अप्रेंटिसशिप है मैट्रिक के बाद वो भी अप्लाई कर सकते हैं। पैंतीस साल के कैंडिडेट यहाँ फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। A person with a skill in covered a arc welding, butt welding on M nine M M thick carbon, यहाँ पे वेल्डर के कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि उन्हें उन्हीं को वेल्डिंग और आर्क वेल्डिंग की जानकारी होती है। और फीटर वाले भी अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे फीटर वालों को भी वेल्डिंग सिखाया जाता है दोस्तों। तो अपना चेक कर लेना है, आपके पास अगर एक्सपीरियंस होता है एक साल से लेके और तीन साल तक एक्सपीरियंस होता है आर्क वेल्डिंग का, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। रेल वेल्डिंग टेक्नीशियन में देखिएगा तो मैट्रिक और ITI के कारण फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे तीन साल का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए वेल्डिंग वर्क में दोस्तों, जहाँ पे आपका वेल्डिंग का तीन साल का कम से कम आ, काम किए हो। Rail welding technician rough finishing में देखिएगा तो यहाँ पे मैट्रिक ITI फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तीन साल का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए रेल वेल्डिंग में दोस्तों। रेल वेल्डिंग टेक्नीशियन की देखिए तो दो सीट है दोस्तों, यहाँ पे मैट्रिक और ITI को कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तीन साल का एक्सपीरियंस वेल्डिंग में यहाँ पर भी चाहिए दोस्तों। रेल वेल्डिंग इंजीनियर इंस्पेक्शन में देखिए यहाँ पे Diploma के सिविल के कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं जिनको एक साल का एक्सपीरियंस यहाँ पे चाहिए। ऑपरेटर मोटर कार की देखिए तो मैट्रिक पास आउट ITI वाला अप्लाई कर सकते हैं। एटलीस्ट वन ईयर एक्सपीरियंस चाहिए आपको ट्रैक मोटर कार में। ये आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। मैक्सिमम जो एज है तीस साल तक का है तो अप्लाई कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे ऐसे ट्रेड जो हैं जो नहीं अप्लाई कर सकते हैं। ITI तो लिखा हुआ है लेकिन एक्सपीरियंस में दिक्कत हो जाता है सभी को, ठीक है। देख लीजिए, और आपके पास एक्सपीरियंस है इस प्रकार का तो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, और नहीं है तो एक्सपीरियंस इस तरह से लेने की कोशिश कीजिए ताकि आने वाले दिनों में जो इस तरह वैकेंसी आएगी उस तरह का आप फॉर्म अप्लाई कर सकें। एक्सपीरियंस बहुत ही मैटर करता है आने वाले दिनों में, क्योंकि बिना एक्सपीरियंस के कोई वैकेंसी आ ही नहीं रही है। कई सारी आपने वैकेंसी देखा भी होगा, एक्सपीरियंस जरूर मांगता है, तो आप एक्सपीरियंस जरूर लीजिए, ठीक है। और इसका जो पोस्टिंग मिलने वाला है दोस्तों, IRCON Mumbai Ahmedabad high speed rail package project बन रहा है मुंबई और अहमदाबाद तक का, उसी में आपको वैकेंसी में पोस्टिंग मिला है दोस्तों। यहाँ पर सिक्योरिटी बॉन्ड भी है पाँच लाख का, बॉन्ड कराया तीन साल के लिए, आपका कॉन्ट्रैक्ट जो है तीन साल के लिए साइन किया जाए दोस्तों। अब सवाल आता है कि कैसे फॉर्म को भरेंगे। आपको देखिए ये इसका फॉर्म मिला है, यहाँ पे ये फॉर्म है, ऑफलाइन फॉर्म है। और आपको क्या करना है कि ये सारे डॉक्यूमेंट, आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, आपका आपका दो दो महीने का सैलरी स्लिप, मैट्रिक का मार्कशीट, ITI का Diploma डिग्री जो है उसका marksheet certificate, caste certificate, EWS है तो ईडब्ल्यूएस, एज रिलैक्सेशन होगा ना तो उसका सर्टिफिकेट, मतलब आपके पास जो जो डॉक्यूमेंट है वो सभी लेकर जाना है। साथ ही हमने आपको बताया वो सभी डॉक्यूमेंट्स लेकर आपके चले जाना है दोस्तों। देखिए आपको कि सीधे जाना क्या है, सीधा आपको रजिस्ट्रेशन और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का डेट दिया गया है।
आपको देखिए अलग अलग जो ट्रेड है उन सब के लिए अलग अलग डेट दिया गया है। रेफरेंस पिन सेटिंग इंजीनियर के लिए अट्ठाईस तारीख को जाना है, अट्ठाईस तारीख को वर्क लीडर के लिए। इस तरह से देखिए तो ऑपरेटर मोटर कार के एक साथ को जाना है। अब देख लीजिए कितने तारीख को आपको जाना है, जाना कहाँ है, सबको एक ही जगह पे जाना है लेकिन अलग अलग डेट में। चार सौ पाँच एंड चार सौ छः IRCON international limited S N S Sarnani building Dumas road Surat Gujarat आपको जाना है दोस्तों, ठीक है। और अपने साथ सारे डॉक्यूमेंट लेकर पहुंच जाइएगा और टाइम से साढ़े नौ बजे तक आपको पहुंच के अपना तैयारी कर लेना दोस्तों, ताकि आप वहाँ समय से पहुँचें, ठीक है। और भी कोई जानकारी तो आपको देने की कोशिश करेंगे। इसको फॉर्म को डाउनलोड करके आप प्रिंट आउट कर लीजिए, जिसका नोटिफिकेशन हम Anil Sir ITI website पर भी डाल रखे हैं, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। और इससे वैकेंसी निकलते रहते हैं फिर, और इसमें अप्रेंटिसशिप भी निकलता है दोस्तों। जैसे कोई भी नोटिफिकेशन आया तो आपको टेलीग्राम चैनल पे हम डाल देंगे, तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करके रखिए ताकि जब भी नोटिफिकेशन आएगा हम आपको दे देंगे, ठीक है। टेलीग्राम चैनल पे बने रहिए और देखते रहिए Anil Sir ITI YouTube channel. इस तरह से कई सारी वैकेंसी आती है, लेकिन बहुत सारी वैकेंसी होती है जिससे आप फॉर्म नहीं भर पाते हैं, या तो एक्सपीरियंस हो जाता है या इस तरह से दूसरा दूसरा ट्रेड आता है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। लेकिन अब बहुत सारी वैकेंसी अभी आने वाली है, आती है तो आपके लिए अपडेट करते रहेंगे। उसके लिए चैनल को आपको सब्सक्राइब करके देखते रहना होगा, जैसे कोई अपडेट आता है आपको पता चल जाए दोस्तों, ठीक है। फिलहाल जो ऐसा ही कांस्टेबल है, ट्रेड्समैन, एलडीसी ड्राइवर है, एनएफआर है दोस्तों, छप्पन छत्तीस पोस्ट है, एसएससीआर बिलासपुर है और लोको पायलट है दोस्तों। इस तरह से कई सारी वैकेंसी है जिसका भी अभी फॉर्म भरा भी रहा है। मिलता है अगली वीडियो में अगली जानकारी के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।